आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साह डिसकर्स करने जा रहे हैं, VVA सुरी, Advanced Excel Working Professional में हम बात करेंगे, Custom Formatting. अगर मैं यहां पर अगर कोई चेक नमबर लिखता हूं तो इस तरह से तो जीरो हमारा देखे गाइब हो गया क्योंकि नमबर कभी जीरो को आगे से कंटेन नहीं करता है इसके लिए हम सिंगर कोड लगाएंगे जीरो वन टू टू ट्री फॉर फाइफ करेंगे तो यहां पर आपके सामने जीरो आएगा ओके क्लियर है क्लियर है कि मुझे पूरे कॉल में स्टेक्ष लगाना परेंगे तो अजर पूरे कॉल में लिखना ही है तो क्योंने हम नमबर फॉर्मेट में जाए या फॉर्मेट सेल के नमबर फॉर्मेट में जाए और इसको टैक्स लेकर अब अब मुझे यहां पर सिंगल कोर लगाने की जरूरत नहीं है हर एक टैक्स ही होगा अगर में फॉर्मुला भी डालता हूं वो बेसिक लिए फॉर्मुला परफॉर्म नहीं करेगा तो चलो ठीक है अब टाइप करते हो उसकी बात के लिए किसी ने आपको आपके अनेक्शर में चेक नमबर भीज दिया उसमें जीरो नहीं लाए आप यहां पी प्रॉल्म होगे यह आपको तो प्रिंट करना है उसमें जीरो पुना चाहिए तो राइट क्लिक किया अपने फॉर्मेट सेल और इस फॉर्म ने क्या किया कि कस्टम पर चलेगा और यहां पर वान टू टू ट्री फॉर फाइव सिक्स सिक्स टाइम हमने जीरो दे दिया कि देख रहा है ओकी ग्रेट अग्या इस अगर आपका 85 ने इसने वीजबल और इसली एक थी एख त्यूरी है कि फॉर्मेट कांट चेंज भी जजलेटी ज़स चेंज ज़ुआ विजली है तो किसी भी फॉर्मेटिंग किसी तरग्य फॉर्मेटिंग किसी माध्यम से लगाते हैं तो तो उसकी विजिलेटी को चेंज करता है और इसे प्रॉडम क्या होगा कि अभी जैसे एक जगा प्रेक्षे में लिख दिया 000085 अब यह दोनों दिखने में एक जैसे है तो आप देखो कि दोनों मैच नहीं है और एक्षोल में 0085 इस पॉर्मेटिंग से नहीं मिल सकता है तो हम क्या करेंगे जो फॉर्मेटिंग के ट्रिक्स हमने डारेक्ष लगाए तो उसी ट्रिक्स को हम टेक्स्ट फॉर्मूला में लगाएंगे और यहां पर देंगे 0000 देंगे और आप देखेंगे कि आपके साम में यह आपके पास आगे आगे बढ़ते हैं अब यह दोनों आपस में ब्रावा है कि सुबाती क्लास में हमें कस्तम फॉर्मेटिंग और फॉर्मेटिंग में पढ़ना होगा कि हम आगे चलिके रिपोर्ट्स लगापी लगाएं हाइलाइट करें कि इस लिए चीजिए हमने दीच सेंटma है और मैं मोईलनमर में मैं मोईलनमर लिखने वालाओ नेकि उसके प्लस नई 1 ही लगा लिखते समय प्लस नैयन नहीं लगता है प्लस एसमन लगता हु आ इस बहुत कहा है तो कुछ स्वाल स्थ ये लिखण हो उस पर नंजैंटृ कोर्त यह प्रफिक्स कि अगर मैंने नंबर कम डाला तो जिरो-जिरो कर देगा यहां में प्रॉल्म आ गई कि हमें बिना गौर किये पता ही चलेगा कोज सा नंबर कम है और कोज सा नंबर जाना है तो कस्तम में हम यहां पर जाएंगे और करेंगे वान टू ट्री ओर पाइप सीक्स सेवन एफ नाइफ टेंटाइम है कि एक है कि लियर है कि यह कि संदց कि कि तो हैस लगा दिया है अब हैस और जीरो के क्या फंडा है हम आके आपको समझाते हैं जैसे आप मालीजे के आइडी हम आपको देते हैं तो उसमें हम प्लस नाइन ओन करते हैं इसमें हर तीन डिजिर के बाद हमें डाइस करना है यहां पिया करेंगे 123-123-123 दो हम भूले जिसे सिर्फ पर सकते हैं जैसे कि एक अमालगी कर सकते हैं को पर सकते हो यह सब्सक्राइब कि इस तरह से यह फोर डिजित आप चाहता है घृ तो यह चाहता है तो करना चालता हूं तो हम क्या करेंगे यहां पे चार वर हैस लिखेंगे 1, 2, 3, 4 स्पेस देंगे और इंवर्टट कौँबा में जो एक्स देना है उसको लिखेंगे तो हमने इंवर्टट कौँबा क्यों लागाया क्योंकि हमारा यहां पे है एक्स जो है टेक्स्ट है इसलिए है ओके ओके इस तरह से करेंगे और इची और ही हो थी आपको एकांट नुम्बर एकुछ ऐसे नंबर लिखते हैं जो कि मोर दैन कि इसको करने के लिए जस्ट आपको एक हैश लेदा है और कुछ लेदा है जस्ट एक हैश कि दिहार लखिएगा कि जो हैश होगा वह सिर्फ 15 टक होगा जैसे मैं फिप्टीन डीजितक डालू आप देखेंगे स्वहमा स्वहमा डेजितक जो FE अब आपको होगा तो जीरो हो गया क्यों होगा अब इसको ध्यान से जाए है कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपके तो एक कंप्यूटर है और कंप्यूटर जो बना हुआ है कंप्यूटर बना हुआ है करते हैं तो क्या होता है तो आपका सिस्टेम जो है उस कल्कूलेशन के लिए बना ही नहीं है इसलिए वह आपका प्रफॉर्म ही नहीं करता है और इसके इंट्री करता है और इसको आप नंबर फॉर्मेंट में लिखेंगे तो आपने आपको जीरो में कर दो अगर आपको उससे जड़ा इंट्री लिखना है तो आप यहां पे सिंगल को लगा के टेक्स फॉर्मेट में लिख सकते हैं प्रफॉर्मेट को में लिख सब्सक्राइब करेगा या टेक्स्ट कंसिडर करेगा गरें अभर कशिवार नंबर नेंदर नहीं करना तवी तो ऐसा हुआ है नंबर कर से दो इसको वी डॉनथ है अभर ने अपने आप अनि सोलुशन कि नंबर करें से नहीं कर रहा हैं सब्सक्राइब करेगा तो फिक कैलकुलेशन करेगा कैलकुलेशन की कैपेसिटी 15 इसे जाना नहीं है कि इसको मैं मल्टिप्लाइब टू करता हूं तो आपका एक मैं फॉर्मेट अप्लाइब करता हूं से कि आपका 15 तक ही आए इससे जड़ा नहीं है कि बहुत ज्यादा नंबर देता हूं तो देखिए उत्में जड़ा जीरो आगए डिजित नहीं बढ़ा है या जीरो के जब्सक्राइब कर देता हूं कि है कि है कि फंडाओ के उपर की जीरो हैस कर दो है कि हमने कहीं पे जीरो और या अपहें पर आश रिया आखिर क्यों तो यहां देखिए जैसे हमें कुछ नंबर लिखा मुझे इसमें लिखना है इसमें अगर मैं प्लॉस जीरो कर दिया तो आप देखेंगे कि रिजल्ट यहां पर एरर आया क्योंकि किसी भी नंबर के साथ अगर आप टैक्स लिख जाते हैं लिख देते हैं तो फिर वो आपका कि मैं टैक्स नी रहता और मैं थेमेटिकल कल्कुलेशन नहीं करेंगा तो उससे बचने के लिए क्या करना है तो नंबर एक चुली में रहें पंड़ोड़ चालेश तो वीजबन हुँ एमार्वी पंड़ोड़ चालेश तो इसके लिए यहां पर हम कस्तम फॉर्मेट करेंगे और यहां हम देंगे अपना हम आखते हैं कि इनवार्वर्टर कवा में फिए लिए जिवाए निए हैस लगया तो आपका सिर्फ इमरवी डिखेगा आपका नमबर नहीं नहीं दिखेगा मैं चाहते हैं मैं नमबर भी दिखे तो क्या करना होगा पांश कर दो आप नेक्स तो कोई लिपन के लिए तो दिनल लगा ना ही है तो आपको डिजिट को मेंटेन करेगा है लगाते हैं तो डिजिट मेंटेन नहीं करें नहीं करें अब इसको अगरा मैं एक्जाम पर निखाओं इसमें 50 रूपीज और 36 पैसा लिखा है अब देखिए इसके आगे हम अपना लगाते हैं यहां पर 0 है और यहां पर हमने कर दिया रूपीज और तो फिब्टी रूपीज थर्टी सिक्स पैसा अब क्वेश्चन आया कि हमने इसमें जीरो हैस क्यों दिया हम यहां जीरो जीरो भी कर सकते थे ना तो चीक है आपको 55 रूपीज 36 पैसा करेंगे जीरो फाइब दिखेगा बर अब यहां पर 50 पैसा लिख दूगा तो जीरो फिटी पैसा तो जीरो लगा देगा जूकि और लगेगा तो लेकिन आप एक जुड़ करूं तो फिर फिर जीरो फाइब दो डिजित मेंटेंड नह अगर माल लिटे में नहीं होगा तो ईक ही जीरो दिखेगा और अगर हमने यहां पर माल लिखे कि अगर फाइज गासा है नहीं होगा तो छिए जीरो फिर सोख देगा और डॉट के बाद पैसा जिरो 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 दिज़ेगा अगर इस पर आपने हैस दे दिया तो थर्टी के जगह पे तीन पैसा दिखेंगा समझें तो यहां पर डॉट देना चाहिए तो तीन पैसा दिखेंगा तो जिरो है इसका पंगा समझने आ गया इसमें आगे की चीज पर अभी आपको आगे परादा लेकि प्रॉलम है कि इसको आगे पढ़ने से पहले एक आर्टिकल पढ़ना चाहिए तो कि कस्टम फॉर्मेटिंग चुटी मट्षी चीज में यह बहुत बरी है और वी प्याइट तक आपका पिछाद नहीं छोड़ेगा डेट फॉर्मिले में टेक्स्ट फॉर्मिले में बहुता जगवब में हम टेक्स्ट फॉर्मिलें के साथ इस कस्तम फॉर्मिट का यूज़ करते हैं ठीक है तो मैं आपको कस्तुम फॉर्मेटिंग का एक आर्टिकल का लिंक आपको भेज रहे हैं कि आप दोनों आदमी इसको बैठ के अराम से पर लिजिए फिर कर हम आपको एडवांस कस्टम फॉर्मेंटिंग के उपर बात करें कि ठीक है राहुल जी मेरा इडी को होना आपका राहुल डोट टी-उ-म-A-R राहुल र-A-H-U-L डोट राहुल डोट टी-उ-म-A-R येस जीड़ो सेवन ये और जिमाजी का है सिंग रिमाज त्रीक है आर्टिकल बेजा है इसको पढ़िए करेंगे और राहुल जी आपकी जो फाइल बरी प्रावलम है उसको मैं करेंगे आज किसी और की फाइल लगनी है कल हम आपके इसमें नौ बज़े की क्लास में अब उसको रखेंगे ठीक है तेंक यू तेंक यू तेंक यू